आपके अपने चैनल द pragmatic classes में आपका स्वागत है। बिहार stet 2019 आज की ये खबर चौंकाने वाली। जी हाँ, बदल जाएगी stet अभ्यर्थी की ज़िंदगी अगर ये बात सच हो गई तो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से। STET result का मुद्दा ट्विटर पर टॉप ट्रेंड में छाया रहा। आज आप जिस भी न्यूज़पेपर को देखें, सभी में एक ही बात हो रही है stet अभ्यर्थियों की। आपके Twitter campaign की हम लोगों के साथ की गई सहायता से आज ये संभव हुआ। जल्द ही सरकार झुकने को तैयार होगी और समय पर रिजल्ट जारी करेगी। बिहार में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के रिजल्ट को कुल सीटों के मुकाबले प्रकाशन करने का मुद्दा दिन भर ट्विटर पर छाया रहा। इस मुहिम को पौने दो लाख लोगों का समर्थन के साथ कई राजनीतिक दलों का भी समर्थन प्राप्त हुआ, जिससे यह मुद्दा बिहार में लगातार प्रथम व देश में टॉप टेन में शामिल रहा। बिहार सरकार द्वारा हाई स्कूलों में रिटायर्ड शिक्षकों की नियुक्ति एवं मिडिल स्कूल में शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति की खबरों के बीच इन दिनों बिहार के STET अभ्यर्थियों का आक्रोश सरकार के खिलाफ बढ़ता ही जा रहा है। लॉकडाउन की स्थिति के कारण उन्होंने लगातार ट्विटर पर अपनी मांगों को सरकार तक पहुंचा रहे हैं। बिहार शिक्षक बहाली मोर्चा के प्रदेश संयोजक सोनू कुमार सोनी ने बताया कि राज्य के माध्यमिक विद्यालयों में पूर्व में सैंतीस हज़ार तीन सौ पैंतीस सीट रिक्त थे और हाल ही में सरकार द्वारा तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह अतिरिक्त सीटों को कैबिनेट से मंजूरी मिल गई है। ऐसे में कुल सीटों की संख्या अब इकहत्तर हज़ार दो सौ पंद्रह हो गई है। तो अभ्यर्थियों ने ट्विटर के माध्यम से सरकार तक ये आवाज़ पहुंचाई कि बिहार बोर्ड द्वारा आयोजित माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा का परिणाम कुल इकहत्तर हज़ार दो सौ पंद्रह सीटों पर ही जारी किया जाए। राज्य के हाई स्कूलों में शिक्षकों के काफ़ी पद रिक्त हैं। ऐसे में सरकार छात्रों के हित में फैसला ले और STET की परीक्षा का रिजल्ट समय पर जारी करे, क्योंकि सरकार की नाकामी के कारण ही शिक्षकों की नहीं हो रही है बहाली। पूरी वीडियो अंत तक देखें। बिहार टीईटी सीटीईटी शिक्षक बहाली मोर्चा के जिलाध्यक्ष विनीत कुमार एवं उपाध्यक्ष देवेश रंजन ने रोषपूर्ण स्वर में कहा कि सरकार की नाकामी के कारण ही शिक्षकों की बहाली हाई स्कूलों में नहीं हो पा रही है। सरकार अपनी उपलब्धि गिनाने के लिए हर पंचायत में हाई स्कूल खोलने की घोषणा कर दी है और आनन फानन में इसी वित्तीय वर्ष में उसे खोलने का निर्देश दिया जा रहा है। लेकिन स्कूलों में शिक्षक कहाँ से आएंगे?
अगर यही विडंबना रही तो यह चिंता का भी विषय है। अतः सरकार को सौ समय इकहत्तर हज़ार दो सौ पंद्रह सीटों के लिए STET का रिजल्ट जारी कर देना चाहिए। अगर ऐसा हो पाता है तो अवश्य ही सभी stet अभ्यर्थियों के लिए ये खबर अवश्य ही चौंकाने वाली होगी और इससे बदल जाएगी stet अभ्यर्थी की ज़िंदगी, अगर ये बात सच में सच हो गई। आप आज के किसी भी न्यूज़पेपर में देखें, सभी में यही बात लिखी गई है कि stet रिजल्ट को ले ट्विटर पर चला अभियान। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को शेयर करें और अपना stet स्कोर हमें कमेंट करें। और अगर आपने ट्विटर कैंपेन में हिस्सा लिया तो कमेंट बॉक्स में लिखें I support you, I support you, I need seven one one two five seat result of stet. Best of luck to all of you. Thanks for watching till the end. धन्यवाद।